मक्सोदा मनस्तवरी आप देख रहे हैं यह एक न्यू मोडल लॉंच हुआ है उसका आपको मकमब रीवी तरवाने जा रहा हूं आप लोग देख सकते हैं यह हाइर का फुली आटमेटिक एक डबली एम सी स्कारा दिरो आठ वाइ एक मोडल लॉंच हुआ है न्यू इसको इसको बचा के रखें खुश कर रखें मैक्सिमाम स्टैक यानि एक मशीन को ऊपर एक मशीन रखी जा सकती है डू नोसरा रोल इसको रोल नहीं करना भी आगे मजीद इसका मैं आपको बैक अप बताता हूं नादरीन वह आगे उसका फ्रंट साइड थी यह बैक साइड है ज ठीक है फुली आटमेटिक बोशिंग मशीन है जो डवली एम अस्सीस तारह जीरो आठ वाय इसको आपको बिचाया गया जी यह इस तरह से नों केंसलेशन नों कीन फिक्स ट्रांस्पोटेशन में मकंबल आपको बताया गया कि इस तरीके से ट्रांस्पोटेशन होनी यह आप लोग मकंबल को देख सकते हैं यह आप लोगों के लिए है आप लोगों को बिचाने के लिए है कि आपने इस मशीन को मूव के ओन कैसे करना है तो नीचे अगर देखें तो कलर इसका ग्रेया नेट वेर यह इसकी डिमेंशन जगरा आपको नीचे दिखाई गई है दिखेंगे और उपर वही कुछ है जो आगे मैंने आपको बता दिया है यह हो गया इसके काटन के मैंने आपको मुकंबर रीवियू कर वाया तो यह आप इसका मुकंबर रीवियू कर सकते हैं अब इसके मुकंबल पैनल इसके पूल ड्राम आटो रीस्टार्ट और सीजी फट्शन यह सारा लिखा गया तो यह इसका टाप जाई इसकी स्पिन गैसकट है इसकी सेफटी के लिए इसका स्पिन ताप आप देखते हैं कपड़े वाश करने के लिए और कपड़ों को स्पि इसके बाद यह प्रेटर लगे होगे हैं यह 8KG का टाप पहले 8KG का हाइर का यून्ट नहीं था अब इन्होंने न्यू मोडल लॉट्ट किया ठीक है जी पहले साधे आर्ट केजी में था 9KG में था 12KG में था 15KG में था लेकिन आप 8KG में इन्होंने दो मोडल इस मशीन का ठीक है जी इसमें आपने यह ही सर्फ वगेरा डालने के लिए और लेकोड डालने के लिए कप्ड़ों की पश्बू के लिए यह बहुत ही कमाल का यून्ट 8KG का और दूसरे मोडलों से दूसरे यून्टों से प्राइस में भी कम है नादरीन यह इसका आपने लेवलिंग वाशिंग मशीन हैंडलिक फड़ लेना वाइल पाय फीटर इसको किस तरह से हमने इससे अमने मुषिन को रखने यह आप लोगों इधर से लाजमी तोर पर इसको पड़ लेना ताखिए आपको पता चल जाए कि मिशिन के कैसे करनी है इसके बाद इंस्तालेशन कैसे करनी है नाजरीन ये इसका वाटन डैट वाल ऐस जो के पैप दिखाया गया आपको वाशी मशीन के अंदेर ता वो इदर लगता है इस पानी इंटर होने के लिए ठीज आजू है ये इसमें जाली लगी होती है ये कमाल की जाली होती है इसको फीड़िटर करके पानी को व स्पीड में ना जाए पानी की स्पीड जो स्पीड चाहिए वाशिंग सिंग उसी स्पीड से जाएगा अगर यह जाली में खलल नहीं होगा रकावट नहीं होगी तो इस जाली को आप लोगों ने अच्छे तरीके से लाज़मी चौर पर वाश करना है तो यह था आज का तो ठैक्स फार वाचिंग इस वीडियो अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो काईने मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे बैले के आईकॉन पर कलिक करें ताग आने वाली वीडियो को पाकिस्तान जिंदाबाद